So hello friends, welcome back to our YouTube channel दोस्तों, और आपका एक बार फिर से स्वागत है सेम लोकेशन और सेम ड्रेस के साथ, क्योंकि यार मैं वीडियो सेम डे शूट कर रहा हूँ। अभी अभी मैंने अपना रॉयल एनफील्ड बुलेट जो मेरी स्टैंडर्ड है उसकी वीडियो शूट करी है। अगर आपने नहीं देखी है तो साइड में उसका बैनर आ रहा है और उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप देख के उस वीडियो को भी देख सकते हैं जाके। और अभी मेरा जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है मेरा Ather450Plus के बारे में, जो कि अभी कंपनी ने डिसकंटिन्यू कर दिया है और ये है 7 फरवरी 2023 का मॉडल। और फ़िलहाल इसका जो मेरा मैं आपको देने वाला हूँ अपना जो ओनर रिव्यू होता है 10,000 किलोमीटर का। मेरा जो एथर है वो 10,000 किलोमीटर चल चुका है और इसका ओनरशिप रिव्यू मैं आपको देने वाला हूँ और आपको इसके प्रोज़ एंड कॉन्स के बारे में बताने वाला हूँ कि क्या स्कूटर में अच्छाइयाँ हैं और क्या स्कूटर में बुराइयाँ हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात कर ली जाए तो आप देख सकते हैं 9871 किलोमीटर स्कूटर चल चुका है। ये देखिए, मतलब 10,000 में मुश्किल से मुश्किल से सौ, हाँ, एक सौ तीस किलोमीटर, एक सौ उनतीस किलोमीटर अभी बाकी है बस। और ये तो हो ही जाता है। तो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ इसके प्रोज़ और को और कॉन्स, जो कि आपने पहले मेरा जो स्टार्टिंग की वीडियो आई थी इसका कंप्लीट वॉक अराउंड वो देख सकते हैं। उसमें जो अपना डैशबोर्ड है उसके बारे में तो सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल ही जाएंगी कि हाँ क्या क्या है क्या क्या नहीं है। ये देख सकते हैं आप, मेरा बिल्कुल अपडेट वर्जन है एथर का, ये सब कुछ तो इसमें आ ही रहा है। और फ़िलहाल जो नई वीडियो है वो भी मैं आपके लिए लेके आने वाला हूँ। जो नया कंपनी ने एथर लॉन्च किया है उसमें क्या है, डिजिटल डिस्प्ले ये वाला कंपनी ने गायब कर दिया, सिर्फ यहाँ से जॉयस्टिक से वैसा डिस्प्ले दे दिया है, विदाउट टच स्क्रीन जो है जॉयस्टिक यहाँ पे है और उस जॉयस्टिक से ही आप ये सब कंट्रोल पैनल कंट्रोल कर सकते हैं। उसके अंदर डिस्प्ले इतना बड़ा है बट वो टच नहीं है, और उसके अंदर छोटा जितना भी वर्किंग है उतना ही है, बाकी सब ब्लैक है, मतलब वो ऐसा डिस्प्ले नहीं है, छोटा कर दिया कंपनी ने। तो अगर मैं बात बताऊं इसकी ओनरशिप की, एक तो यार सबसे जो मेरे को इस चीज़ में डिसएडवांटेज लगा इसमें, यहाँ पे जितना भी मार्क था ना हाई बीम लो बीम का, सब टाइम के साथ मिट चुका है। यहाँ पे जो है वो तो है खैर लेफ़्ट राइट का और हॉर्न का वो तो सब यहीं पे है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा यूज़ नहीं होता। किल स्विच भी बहुत कम यूज़ होता है, जहाँ से यूज़ होता है ये देखिए ये भी सब ऐसे ही हो चुका, ये मेरे को लगा, बट चलो इतना चलता है यार, इसके लिए कोई ऐसा इशू नहीं है। बात करते हैं हम फ्रंट फेस या से इसके। फ्रंट से आप देख सकते हैं स्कूटर कुछ इस तरह का नज़र आता है। और फ्रंट से तो मेरे को यार कुछ ऐसा डिसअपॉइंटमेंट नहीं लगा। हाँ एक चीज़ थी थोड़ा सा जिसके लिए मैं पहले शोरूम में विज़िट भी कर चुका हूँ, जो इसका यहाँ पे मतलब कॉन्सेप्ट जो होता है वो मेरा यहाँ पे अंदर पानी जाने की वजह से आप देख सकते हैं पूरा खुला पड़ा हुआ है स्कूटर यहाँ से, तो इसके अंदर जैसे चलता है रोड पे, बारिश में भी चलता है, हर जगह यूज़ होता है, तो इसके अंदर पानी चला जाता है गाइज़। और इसमें पानी जाने की वजह से मैं आपको दिखा देता हूँ, इसके अंदर पानी जाने की वजह से इसका कॉन्सेप्ट जो है ना वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। ये देखिए पूरा ओपनली है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो कवर्ड हो, जिससे कि अंदर की चीज़ें कवर हो, सब कुछ ओपन है। और ये मेरे को बहुत बड़ा डिसएडवांटेज इस स्कूटर का लगा है।
जो कि चलिए कंपनी ने रिजोल्व कर दिया था, ऐसा कुछ नहीं है, उन्होंने कौन सेट वगैरह चेंज कर दिया था, जो कि साढ़े सात हज़ार किलोमीटर पे ही मेरा ख़राब हो गया था। वो मेरे को थोड़ा सा डिसएडवांटेज लगा। बाकी थोड़ा सा जो फिट एंड फिनिश है कंपनी और अच्छी कर सकती है। देखिए जैसे यहाँ से थोड़ी जगह है, और ये वैसे मैंने इसके ऊपर मैट रैप करवाया हुआ है, उसकी भी वीडियो मैंने यूट्यूब पे डाली हुई है, आप देख सकते हैं, साइड में उसका भी लिंक आ रखा है। तो मैट रैप भी देख सकते हैं, ये वन इन इंडिया है मैट में, नहीं तो ग्लोसी में आता है बिल्कुल। और इसके बाद अगर मैं बात करूँ इसका मेन डिसएडवांटेज, ये देखिए गाइस, फिटिंग एंड फिनिश की थोड़ा सा इशू मेरे को आ रहा है। ये चीज़ें ऐसे थोड़ा सा खुल चुका है, ये फिट एंड फिनिश में थोड़ा सा इशू है। और एक जो मेजर चीज़ है ना इसके अंदर, आपको मैं दिखाऊं, ये जो लाइट यहाँ पे दी हुई है एथर की साइड से, ये कंटिन्यू मैंने देखी है, रात को भी जलती रहती है। बूट अगर हम बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद भी वो जली रही होगी शायद। मैं आपको कहीं से दिखा देता हूँ, एक सेकंड फोकस करके, यहाँ से नहीं दिखेगा, रात के टाइम ज़्यादा दिखता है गाइज। ये देखिए, ये देखिए, यहाँ से शायद नहीं, ये नहीं, वो तो अंदर से है, बट लाइट इसकी जली रहती है। यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ, पर कैमरे में नहीं दिख पाएगा यार वो। वो चीज़ है थोड़ा सा, मतलब ये लाइट का जो मेन स्विच है, शायद वो स्विच ख़राब हो गया या क्या हुआ, एक वो इसमें बहुत गलत सिस्टम है। दूसरा ये जो चीज़ है ना, ये हिलता है पूरा ऐसे, ये देखिए, ये यहाँ पे पूरा का पूरा यहाँ पे जो चीज़ है ना, ये पूरा लूज़ है, सिर्फ दो स्क्रू, एक ये और एक ये, सिर्फ दो स्क्रू के ऊपर ही पूरा फेंडर इन्होंने रोका हुआ है और ये पूरा हिलता है इस तरह से। ये मेरे को बहुत गलत सिस्टम इसमें लगा है यार। और इसके साथ साथ और एक दो चीज़ें और भी हैं, जो कि बेल्ट का बेल्ट पूरा मतलब थ्रोटल तो चलता है, मतलब काफ़ी अच्छी इसकी स्पीड भी है इसके अंदर, पिकअप भी काफ़ी अच्छा है, बट ओपन है यार, और उसकी वजह से बहुत जल्दी साउंड करता है। और हाँ, एक चीज़ और बहुत गंदी लगी मुझे, जो ट्यूबलेस टायर्स हैं एम आर एफ के हैं, बट टायर्स का इतना अच्छा मेरे को वो नहीं लगा। मेरे टायर में पिछले वाले में ही तीन पंचर अब तक हो चुके हैं। इसकी जो ट्यूब का मटेरियल है वो मेरे को इतना सेटिस्फाइंग नहीं लगा अपनी साइड से अगर मैं बात करूँ तो। तीन पंक्चर अभी तक पिछले वाले में हो चुके और दो पंक्चर अभी तक अगले वाले में भी हो चुके हैं। अगले वाले के भी दूसरी साइड में ये है, ये है देखो यहाँ पे ये पंक्चर ही है, तो दो पंक्चर अगले वाले टायर में भी हो चुके हैं गाइस। ये सब इसका मतलब मेरी साइड से जो मेरा रिव्यू था वो है। बाकी थोड़ा थोड़ा जो मतलब मैं दिखाऊं आपको, फिट एंड फिनिश का थोड़ा सा मेरे को इशू है इस स्कूटी के अंदर। यहाँ पे ये देख सकते हैं, पता नहीं किस चीज़ की आवाज़ है, क्या लूज़ हुआ क्या टूटा मेरे को नहीं पता, बट मुझे ये आवाज़ आ रही है। अभी मैं दस हज़ार की सर्विस कराने वाला हूँ, वहाँ पे देखता हूँ क्या रहेगा। और एक इस चीज़ का यार आप बहुत ध्यान रखिएगा, एक ये मेरा पता नहीं किसी ने क्लिप निकाल दिया था, कहीं पे खड़ी हुई थी, फिर मैं एथर गया तो उन्होंने दूसरे लगा के दिए, बट ये वापस से ओरिजिनल नहीं मिलते, तो इनके ऊपर जंग लग गया। जो क्लिप आती है इसमें साइड में, ये थोड़ा सा था। और बाकी दस हज़ार चलने के बाद ये तो हुई इसकी नेगेटिव चीज़ें। अभी मैं बात करता हूँ पॉजिटिव चीज़ों के बारे में। पॉजिटिव जो चीज़ है आज तक की, डिस्प्ले, अगर डिस्प्ले की बात करूँ दस हज़ार किलोमीटर के बाद भी एक नंबर रिस्पॉन्स, बिल्कुल एक नंबर। मतलब मैं बता नहीं सकता कि हाँ मैं इसकी डिस्प्ले से बहुत ज़्यादा खुश हूँ यार। जो चीज़ें मतलब इसके नेगेटिव थी वो मैंने आपसे शेयर करी, अब मैं शेयर करता हूँ पॉजिटिव चीज़ें। डिस्प्ले में आज तक कोई दिक्कत नहीं आई। परफॉर्मेंस की मैं बात करूँ, स्मार्ट इको, इको या फिर राइड या स्पोर्ट्स, चार मोड हैं इसके अंदर और चारों मोड बेहतरीन तरीके से काम करते हैं स्कूटी की। और बैकअप इतना अच्छा दे रही है, ये बहुत अच्छा दे रही है। और मैंने अपने स्कूटी की जो मैंने और वीडियोस भी डाली हुई हैं, अभी देख सकते हैं पिछहत्तर किलोमीटर की रेंज इसमें बाकी है। और और वीडियोस जो मैंने इसमें डाली हुई हैं, उन वीडियो के अंदर मैंने स्कूटी से पिचासी की रेंज देती है कंप्लीट चार्ज पे, बट मैंने, मैं लिटरली बताऊँ, मैंने 110 तक की रेंज इससे ली हुई है, जो कि मुझे बहुत इंप्रेसिव चीज़ लगी इसका। और हेडलाइट की अगर मैं बात करूँ, हेडलाइट मुझे इसकी काफ़ी अच्छी लगती हैं, इनका थ्रो रात के टाइम पे बहुत ही अच्छा है, बहुत ज़्यादा बेहतरीन हेडलाइट है इसकी, मुझे बहुत अच्छी लगी। और एक इंडिकेटर काफ़ी अच्छा है इसका, मुझे ये भी काफ़ी पसंद है यार। और एक चीज़ और मैं कंपनी से एक्सपेक्टेशन जो मेरी है, कंपनी थोड़ा सा इसमें जैसे कि इंडिकेटर का ये जो साउंड है ना, ये साउंड आ रही है यहाँ पे, अगर स्पीकर अपग्रेड कर दे तो मैं बहुत ज़्यादा खुश होऊंगा उससे। और थोड़ा सा डिस्प्ले के अंदर कंपनी चाहे तो दे सकती है, अगर थोड़ा सा म्यूज़िक का, थोड़ा सा एंटरटेनमेंट का कुछ चीज़ ऐड कर दे तो वाकई यार बहुत बेहतरीन चीज़ है ये, बहुत बेहतरीन चीज़ अगर इंटरनेट एंटरटेनमेंट इसके अंदर ऐड हो जाए। और बाकी और मैं इसकी अच्छाइयों की क्या बात करूँ, जो बैक लाइट है इसका भी डिज़ाइन मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। और एथर की सबसे कमाल की चीज़ क्या है, एथर ने जितने भी आज तक मॉडल्स निकाले हैं सब में एथर का हार्डवेयर में कोई चेंज नहीं है। जो भी चेंज है एथर के सॉफ्टवेयर में चेंज है, आपको रेंज में फ़र्क मिलेगा, बाकी हार्डवेयर जेन्युइन है, एक नंबर है। ब्रेकिंग वगैरह एथर की इतनी अल्टीमेट है गाइस, मैं आपको क्या ही बताऊं। आपके नियरेस्ट जो भी स्टोर है, अगर आप एथर ऑन करते हैं तो आपको पता ही है, और अगर आप एथर ऑन नहीं करते तो आपके नियरेस्ट जो भी स्टोर है आप वहाँ पे जाके टेस्ट राइड ले सकते हैं। बहुत अच्छी ब्रेकिंग है एथर की, और पावर परफॉर्मेंस में भी कोई डाउट नहीं है। और हाँ, पावर परफॉर्मेंस से याद आया मुझे, थोड़ा सा मैं यहाँ से शायद ना दिखा पाऊँ, बट थोड़ा सा थोड़ा सा मेरे को लगा कि हाँ मेरे बेल्ट में थोड़ी सी बेल्ट लूज़ हो चुकी है, और थोड़े से जो टीथ हैं बेल्ट के वो देखो आप देख सकते हैं वो घिस चुके हैं गाइस, ये देख सकते हैं जगह बन गई। तो ये डिसएडवांटेज मुझे लगा, ये देखिए इसके टीथ के अंदर बेल्ट के जगह बन चुकी है, काफ़ी अच्छे से आप देख रहे हैं वीडियो के अंदर, काफ़ी अच्छे से पता चल रहा है। लेकिन अभी मेरी एथर में बात हुई है इसके रिगार्डिंग, तो वो लोग मुझे बोल रहे हैं कि हाँ जी इसका जो वारंटी है वो बीस हज़ार किलोमीटर की हो चुकी है बेल्ट की। अगर उन्हें ऐसा लगेगा कि हाँ बेल्ट ख़राब है तो वो नई रिप्लेस करके देंगे, ये रिप्लेस हो जाएगी, ये चली जाएगी और दूसरी बेल्ट मेरे एथर पे लगा के देंगे। तो वो देखता हूँ दो, दो तीन दिन में मैं सर्विस के लिए जाने वाला हूँ, तो तभी मैं आपको बता दूँगा उस सब चीज़ों के बारे में। और एक थोड़ा सा ना ये सिस्टम मेरे को अजीब लगा, ये कई बार बाहर ही रह जाता है, ये अंदर नहीं जाता है ऐसे। फिलहाल आज तो पता नहीं क्या हो गया, ऐसे अच्छे से काम कर रहा है, लेकिन कई बार क्या करता है ये बाहर ही रह जाता है दोस्तों। तो ये थोड़ा सा है बस, ज़्यादा वो चीज़ें तो इसके ऊपर हैंग नहीं होती। बाकी अगर मैं आपको बताऊं काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स है और किसी चीज़ में कोई कमी नहीं है, सब चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। बस थोड़ा सा ये फिटिंग एंड फिनिश की जो मैं बात कर रहा था, ये देखिए ये थोड़ी सी फिट एंड फिनिश में थोड़ा सा डाउट है। अगर ये चीज़ें क्लियर कर देती है एथर तो बहुत अच्छा रहेगा, बहुत ज़्यादा बेहतरीन, मतलब नो डाउट है किसी चीज़ में परफॉर्मेंस वगैरह बहुत अच्छा है। और थोड़ा सा जो मेरा एरिया है उसमें अभी फास्ट चार्जर अवेलेबल नहीं है, अगर अवेलेबल हो जाएगा तो ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ मेरे लिए हो जाएगी। बाकी इस वीडियो में आज तक यहीं, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगेगा होगा और इसका जो कंपैरिजन था, प्रोज एंड कॉन्स थे, मैं उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो चैनल को शेयर ज़रूर कीजिए, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए वीडियो को। और वीडियो यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।